युधिष्टिर ने कहा पिता मह अब मैं गो दान की उत्तम विधी का यथार्थ रूप से श्रवन करना चाहता हूँ जिससे सनातन लोकों की प्राप्ती होती है भीश्म जी ने कहा बेटा गो दान से बढ़कर कुछ भी नहीं है यदि न्याय पूर्वक प्राप्त हुई गो का दान किया जाए तो वह समस्त कुल का ततकाल उद्धार कर देती है इसलिए तुम आदी काल से प्रचलित हुई गो दान की विधी का श्रवन करो प्राचीन काल की बात है जब महाराच मानधाता के पास बहुत सी गोएं दान के लिए लाई गई तो उन्होंने कैसी गो दान करे इस संदेह में पढ़कर ब्रहस पती जी से तुम्हारी ही तरहां प्रश्न किया गो दान करने वाले मनुश्य को चाहिए कि वह व्रत का पालन करे और ब्रामन को बोलाकर उसका अच्छी तरह सतकार करके कहे कि मैं कल प्रातह काल आपको गो दान करूंगा तत पश्चात वह गो दान के लिए लाल रंग की गो मंगावे और समंगे बहुले इस प्रकार कहकर गो को संबोधित करे फिर गो के बीच में जाकर निमनांकित शुरुती का उच्चारन करे गो मेरी माता और प्रतिष्ठा है बैल मेरा पिता है वे दोनों मुझे इह लोक में कथा स्वर्ग लोक में सुख दें इस प्रकार कहकर गो की शरण ले और उन्ही के साथ रात बिता कर सवेरे गो दान काल में ही फिर मौन भंग करे इस प्रकार गों के साथ एक रात रहकर उनके समान व्रत का पालन करते हुए उन्ही के साथ एकात्म भाव को प्राप्त होने से मनुश्य ततकाल संपूर्ण पापों से छूट जाता है गो दान करने के पश्चात इस प्रकार प्रार्थना करें गोए उत्साह संपन बल और बुद्धी से युक्त अमरत्व प्रदान करने वाले यग्य संबंधी हविश्य की क्षेत्र भूता जगत की प्रतिष्ठा प्रित्वी को प्रकट करने वाली संसार के अनादी प्रवाह को प्रवृत करने वाली और प्रजापती की पुत्री है सूर्य और चंद्रमा के अंश से प्रकट हुई वे गोएं हमारे पापों का नाश करें हमें उत्तम लोग की प्राप्ती में सहायता दें माता की भांती शरण प्रदान करें और जिन इच्छाओं को हमने अपने मुह से कभी नहीं प्रकट किया है वे भी उनकी क्रिपा से पूर्ण हो जाएं जो लोग तुम्हारी आराधना में लगे रहते हैं उनके कर्मों से प्रसन होकर तुम उन्हें क्षय आधी रोगों से छुटकारा देलाती हो और देह बंधन से भी मुक्तप कर देती हो जो मनुष्य तुम्हारी सेवा किया करते हैं उनके कल्यान के लिए तुम सरस्वती नदी की बांती सदा प्रयतन शील रहती हो गो माताओ हमारे उपर प्रसन हो जाओ और हमें समस्त पुर्ण्यों के द्वारा प्राप्त होने वाली अभीष्ट गती प्रदान करो इसके बाद दाता निम्नांकित आधेश लोक का उचारन करे या वई यूयम सो अहम मध्येव भावो युश्मान दत्वा चाहम मात्म प्रदाता गो तुम्हारा जो स्वरूप है वही मेरा भी है तुम्में और हमें कोई अंतर नहीं है अतेह आज तुम्हें दान में दे कर हमने अपने आपको ही दान किया है दाता के ऐसा कहने पर दान लेने वाला ब्रहमन शेश आधेश लोक का उचारन करे मनश्च यूता मन एवो पन्नाहा संधक शुद्वम सौम्य रूपो ग्रूपाहा गो तुम शांद और प्रचंड रूप धारन करने वाली हो अब तुम्हारे उपर दाता का ममत्व नहीं रहा अब तुम मेरे अधिकार में आ गई हो अतह अभीष्ट भोग प्रदान करके तुम मुझे और दाता को भी प्रसन करो जो गो के निश्क्रिये रूप में उसका मूल्य वस्त्र अत्व सुवर्ण दान करता है उसको भी गो दाता ही कहना चाहिए इस रूप में दी जाने वाली गो का नाम क्रमशह उधर वास्या भवी तव्या और वैश्नवी हैं संकल्प के समय इनके इनही नामों का उच्चारन करना चाहिए इनके दान का फल भी क्रमशह इस प्रकार समझना चाहिए गो का मूल्य देने वाला 36,000 वर्षों तक गो की जगह वस्त्रदान करने वाला 8,000 वर्षों तक तथा गो के स्थान में सुवर्ण देने वाला 20,000 वर्षों तक दिव्या लोक में सुक भोगता है इस तरहां गो के निश्क्रिय दान का क्रमशह फल बताया गया इसे ध्यान में रखना चाहिए साक्षाद गो का दान लेकर जब भ्रामन अपने घर की और जाने लगता है उस समय उसके आठ पक जाते जाते ही दाता को अपने दान का फल मिल जाता है साक्षाद गो को दान करने वाला शीलवान और उसका मूल्य देने वाला निर्भय होता है तथा गो की जगह इच्छा अनुसार सुवर्ण दान करने वाला मनुश्य कभी दुख में नहीं पड़ता जो प्रातह काल उठकर नित्य नियमों का अनुष्ठान करने वाला और महा भारत का विद्वान है वेह तथा उपर बताए हुए गोदाता पुरुष चंद्रमा के समान प्रकाश्मान वैश्नव लोकों में गमन करते हैं गोदान करने के पश्चात मनुश्य को तीन रात तक गोवरत का पालन करना चाहिए और एक रात गोओं के साथ रहना चाहिए कामाश्टमी से लेकर तीन रात तक गोबर गोदुग्ध अत्वा गोवरस मात्र का आहार करना चाहिए जो पुरुष एक बैल दान करता है वह देव व्रती होता है जो एक गाएं और एक बैल दान करता है उसे वेदों की प्राप्ती होती है तथा जो विधी पूर्वक गौव का दान करता है उसे उत्तम लोग मिलते है किन्तु जो विधी को नहीं जानता वह उत्तम फल से वंचित रहता है जो मनुष्य अपना शिष्य नहीं है जो वरत का पालन नहीं करता जिसमें श्रद्धा का अभाव है तथा जिसकी बुद्धी कुटिल है उसे इस गोदान की विधी का उपतेश न दे क्योंकि यह सबसे गोपनिय धर्म है इसका यत्र तत्र सर्वत्र प्रचार नहीं करना चाहिए संसार में बहुत से अश्रद्धालू शुद्र तथा राक्ष स्वभाव के मनुष्य हैं और कितने ही नास्तिक्ता का आश्रय लिए हुए हैं उनको यदि इस धर्म का उपतेश दिया जाए तो अनिष्ट होता है राजन प्रहस्पती जी के इस उपतेश को सुन कर जिन पुर्ण्यशील राजाओं ने गोधान किया और उसके प्रभाव से वे उत्तम लोकों को प्राप्थ हुए उनका नाम मैं तुम्हें बता रहा हू सुनो उशीनर, विश्व गश्व, निरिक, भागीरत, योव नाशव, मुचुकुंद, भूरी ध्युमन, नैशत, सोमक, पुरुरवा, चक्रवर्ती भरत और राजा दिलीप इन सबने गोधान करके स्वर्ग लोग प्राप्त किया है अतेह कुंती नंदन तुम भी ब्रहस्पती के उपतेश को धारण करो और कौरव राज्य पर अधिकार पाकर उत्तम ब्रामनों को प्रसनता पूर्वक गोएं दान करो वैशम पायन जी कहते हैं जनमे जय भीश्म जी ने जब इस प्रकार विधिवत गोदान करने की आग्या दी तो धर्म राज युदिष्टिर ने वैसा ही किया और ब्रहस पती जी ने मांधाता के लिए जिस धर्म का उपतेश किया था उसको भी भली बांती स्मरण रखा वे गोबर के साथ जो के कण का आहार करते हुए इंद्रिय सैयम पूर्वक पृत्वी पर शयन करने लगे उनके मस्तग पर जटाएं बढ़ गई उन दिनों राजाओं में श्रेष्ट युधिष्ठिर साक्षात धर्म के समान दैदीप्यमान हो रहे थे वे अपने मन को एकाग्र रख कर देवताओं की भांती गोओं की स्तुती करते और देव बुद्धी से ही सदा उनको प्रणाम किया करते थे तब से उन्होंने अपने रख में बैलों को कभी नहीं जोता बैल गाड़ी की सवारी ही छोड़ दी गोड़ों से जुते हुए रख की सवारी से वे इधर उधर की यात्रा करते थे